So hello and welcome back to the another video my name is Jimmy और आप देख रहे हैं TOCXIC MARVEL YouTube channel. तो यार हमारा फेवरेट marvel cinematic universe यानी कि mcu, जो कि बदलता जा रहा है marvel she universe में यानी कि mcu, जिसकी शुरुआत हुई थी एंड गेम के उस सीन से जिसमें सब महिलाएं स्पाइडरमैन को बचाने आई थी। अब वो सीन मुझे तो काफी अच्छा लगा था, एक ही फ्रेम में सारी महिलाएं। लेकिन अब marvel कुछ ज्यादा ही करने लगा है, मतलब जिन SuperHero's को अभी तक ठीक से दिखाया भी नहीं है तो उनको क्यों रिप्लेस कर रहे हो। अब तुमने captain america का फीमेल वर्जन निकाला captain carter, तो वो तो ठीक है क्योंकि captain america की स्टोरी अब पूरी हो चुकी है और ironman की भी स्टोरी पूरी हो चुकी है, तो उसका भी फीमेल वर्जन निकालो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन Hawkeye, hulk, इन्हें तो अभी तक हमने ठीक से देखा भी नहीं है, तो इन्हें क्या जरूरत रिप्लेस करने की। हाँ माना कि फीमेल वर्जन को देखना अच्छा लगता है पर इतना भी अच्छा नहीं लगता। और यार thor तो एक गॉड है, उसकी उम्र तो लंबी है, वो तो कभी बूढ़ा भी नहीं हो सकता, तो उसे तो छोड़ देते, उसे भी रिप्लेस कर दिया एक फीमेल कैरेक्टर के साथ। और रिप्लेस किया तो किया, किया भी एक इंसान के साथ, मतलब कि तुम किसी गॉड को एक इंसान के साथ रिप्लेस कर रहे हो। और तुमने loki को भी नहीं छोड़ा, उसे भी रिप्लेस कर दिया sylvie के साथ। मतलब तुम करना क्या चाहते हो? तुमने captain america को captain carter के साथ, ironman को iron heart के साथ, thor को mighty thor के साथ, Hawkeye को Kate Bishop के साथ और hulk को she hulk के साथ, और loki तो है ही sylvie के साथ। और भी कोई बचा है? मतलब marvel को हो क्या गया है? इतनी जेंडर की परवाह marvel कब से करने लगा? ये सब marvel का ही दिमाग है या marvel किसी और की सुन रहा है? मतलब कि 2012 में आई थी द एवेंजर्स, जिसमें छह मेन कैरेक्टर थे, Iron Man, Captain America, Thor, Hulk, Hawkeye और नताशा। तो उस टीम में नताशा ही सिर्फ एक फीमेल कैरेक्टर थी। लेकिन पता नहीं marvel अब कौन सस्ते नशे कर कर मूवी बना रहा है, किसी ना किसी मूवी में किसी ना किसी नए फीमेल कैरेक्टर को इंट्रोड्यूस करा ही देता है। हाल ही में आई डॉक्टर स्ट्रेंज 2, जो कि डॉक्टर स्ट्रेंज की मूवी है ही नहीं, बल्कि वो मूवी थी Wanda, America Chavez, Christine Palmer, ये इन सब की ही मूवी थी। डॉक्टर स्ट्रेंज की मूवी तो ये थी ही नहीं। और तो और उसके पोस्ट क्रेडिट में एक और फीमेल कैरेक्टर इंट्रोड्यूस करा दिया, क्लिया। पता नहीं अब उसके ऊपर क्या क्या लाएंगे ये। वैसे भी इको के ऊपर, अगेथा के ऊपर, iron heart, ये सब फीमेल कैरेक्टर तो आ ही रहे हैं। और शूरी ही अगली ब्लैक पैंथर भी है। अब मेरी बातें सुनकर यूं मत समझ लेना कि मुझे इन सबसे हेट है, नहीं, मुझे इनसे प्यार है, मैं चाहता हूँ तुम दिखाओ। लेकिन यार जो मेरे फेवरेट पसंदीदा कैरेक्टर है उनको तो मत लड़कियां बनाओ। और हाँ, मुझे ये भी पता है कि ये सब कॉमिक बुक में भी है, मैं कोई हवा में ज्ञान फैलने नहीं आया हूँ। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में। Tata, bye bye.